नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel class work let's build yourself में। लास्ट लेक्चर में हमने देखा था कि सिक्के के बारे में, ठीक है, कि सिक्के का अध्ययन के क्या बोलते हैं और ये कब हुआ था। उसके पहले हमने राजधानियों और उनके जो दो दो जनपद थे, महाजनपदों के, उनको देखा था। उसके भी पहले हमने कुछ परीक्षा उपयोगी तथ्यों को भी देखा था कि जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व में और उनकी राजनीतिक दशा में महत्वपूर्ण रोल प्ले कर रहे थे, ठीक है। आज का वीडियो वैसे आज काफ़ी दिन बाद ये वीडियोज़ आ रहे हैं, उसका कारण ये है कि लास्ट कुछ महीनों से क्या चल रहा था, पीसीएस लास्ट अभी कुछ दिन रिसेंटली ही क्या हुआ कि एग्ज़ाम हुआ है पीसीएस का, तो उधर थोड़ा लोग बिजी हो गए थे, इस वजह से वीडियोस क्या हो रही थी, लेट आ रही थी, ठीक है। तो आपको फिर से अब क्या है, वीडियोस कंटिन्यू मिलती रहेंगी और आपको उसमें चीज़ें पढ़ाती जाएंगी, वो भी एकदम स्टेप बाय स्टेप। तो आज का जो लेक्चर होने वाला है वो मगध साम्राज्य पर, हर एक साम्राज्य को एक एक करके हम देखेंगे, हर एक वंश को क्या करेंगे, हर एक वीडियो में हर एक वंश को अच्छे से हम डिफाइन करेंगे, आपको एक एक चीज़ बारीकियाँ और उनके जो भी एडवांटेज डिसएडवांटेज जो भी चीज़ें उसमें थी, सारी चीज़ें आपको उसमें हम बताएंगे। तो आज जो स्टार्ट हुआ है वो है मगध साम्राज्य। मगध साम्राज्य में जो पहला वंश था, जो एक एक करके स्टेप बाय स्टेप जैसा कि मैंने आपको बताया है फ्लो चार्ट की मदद से आपको उनके बारे में मैं बताऊंगा। तो पहला जो मगध साम्राज्य था, मगध साम्राज्य में सबसे पहला वंश आएगा वो होगा haryak vansh। एक चीज़ और, पीसीएस वगैरह में अभी जो रिसेंटली एग्जाम हुआ था उसमें आप देखेंगे तो ज़्यादातर क्वेश्चन क्रम वाइज आते हैं। अगर आपको डेट नहीं याद है या फिर आपको सन नहीं याद है, लेकिन अगर आप पढ़ते हुए बस उनका क्रम याद रखते हैं कि haryak vansh पहले आया था फिर मौर्य वंश बाद में आया था, तो आप ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन क्या होंगे सही कर सकते हैं, जो कि रिसेंटली अभी एग्जाम में पीसीएस में पूछा गया है। आपको याद होगा कि मैंने आपको हड़प्पा वाले में बताया था वो ईस्ट वेस्ट करके डायरेक्शन का, ठीक है, वो डायरेक्टली क्वेश्चन उसमें पूछा गया था कि कौन सा इसमें सबसे पूर्व में है, आलमगीर उसका आंसर था, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में आप जाके देखेंगे हड़प्पा वाले में मैंने आपको पढ़ाया था। तो ऐसे क्वेश्चन जब देखे हुए आते हैं तो अच्छा लगता है कि हाँ मैंने ये पढ़ाया था और लोगों को इससे जो इसको देख रहे होंगे उनको फ़ायदा मिल रहा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो मगध साम्राज्य। और मगध साम्राज्य में जो पहला वंश है वो कौन सा है, haryak vansh, ठीक है। आप ऐसे सीक्वेंस वाइज अगर याद रखेंगे तो आपको चीज़ें बहुत आसानी से याद होती रहेंगी। चलिए सबसे पहले कौन सा है, haryak vansh। haryak vansh में आप याद रखिएगा एक पहला राजा हुआ जिसका नाम था बिंबिसार। अच्छा, इसमें कंफ्यूजन वाली सिर्फ दो बातें होती हैं क्योंकि एक ही नाम के दो लोग हैं इसमें, जैसे नाम थोड़ा सा साउंड एक ही आता है, नाम थोड़ा चेंज है। एक है बिंबिसार, एक है बिंदुसार, ठीक है। कंफ्यूजन नहीं होना तो हमेशा याद रखना जो बिंबी है या बिंबिसार है वो क्या है, पहले आता है, ठीक है। इसमें बस इतना ही कंफ्यूजन है। हमेशा क्या करेगा, बिंबिसार भी देगा बिंदुसार भी देगा, बोलेगा इनको अरेंज करना है, ठीक है। तो आप दो तो कर लेंगे अगर आपको पता होगा, लेकिन अगर आप बिंबी और बिंदु में फंसेंगे तो बिंदु क्या करेंगे, आपकी दिक्कत दे सकती हैं आपको। तो आपको हमेशा याद रखना है कि बिंबिसार जो था, बिंबिसार, ठीक है, और बिंदु, बिंदु बाद में आती है, ऐसे याद रख लो कि बिंदु बाद में आती है, ठीक है, और विम्बी जो होता है वो पहले आता है। बिंबिसार जो है वो क्या था, haryak vansh का एक वास्तविक संस्थापक था, मतलब उसी ने उस क्या किया था, इस वंश की नींव रखी थी। अच्छा, वास्तविक संस्थापक का मतलब होता है जो जहाँ से स्टार्ट हो। जैसे आपकी कोई दुकान खोलता है, कोई शॉप खोलता है कोई, मान लीजिए आपके दादा खोलते हैं, तो वो उसके क्या होते हैं, वास्तविक संस्थापक होते हैं। आप कोई दुकान या स्टार्टअप चालू करते हैं तो आप उसके क्या होते हैं, वास्तविक संस्थापक। सीधी सी मतलब, मतलब बात है कि जो उसके वर्जिन, वर्जिन मतलब जो उसको क्या बोलता है, ओरिजिन में उसके जिसका हाथ होता है, ठीक है, उसको खोलने में जिसका हाथ होता है वही उसका संस्थापक होता है। तो वैसे ही बिंबिसार जो था वो haryak vansh का क्या था, वास्तविक संस्थापक था, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा परिचय देते हैं। परिचय में आप देखेंगे कि इसने जैन साहित्य में इसको क्या गया था, श्रेणिक कहा गया, ठीक है, इसको श्रेणिक नाम दिया गया है। क्या नाम दिया गया है, जैन साहित्य में श्रेणिक नाम दिया गया है। महावंश पंद्रह, महावंश में इसको बताया गया है कि पंद्रह वर्ष की आयु में मगध नरेश बना। ये पंद्रह वर्ष की छोटे से बच्चे, सोचिए पंद्रह साल का बच्चा कितना छोटा होता होगा, उतनी ही उम्र में इसको क्या हुआ था, मगध साम्राज्य मिल गया था और वहाँ का ये नरेश बन गया था। अब नरेश बन गया तो शादी ब्याह होगा, ठीक है, जैसा कि आप जानते ही हैं मिडिल क्लास में यही होता है। खैर ये तो राजा था, जब अच्छे हो जाते हैं, राजा वाजा बन जाते हैं, सेटल हो जाते हैं, तो क्या होती है, शादी की बात आती है। तो शादी की बात चालू हुई। इस मामले में ये आदमी बहुत लकी था जिसका नाम बिंबिसार था। कैसे, अभी आप खुद ही समझ जाएंगे। इस आदमी की पहली शादी, मतलब बिंबिसार की जो पहली शादी हुई, वो चेटक जो लिच्छवी का शासक था उसकी पुत्री चेलना के साथ, ठीक है ना, चेलना के साथ उसका विवाह हुआ, ठीक है। बोला बहुत अच्छी बात है, चेलना के साथ विवाह हुआ, राजा बन ही गया था, सेटल था, तो भाई रानी की ज़रूरत थी। तो उसकी पहली शादी जो हुई वो किससे, चेटक के लिच्छवी शासक की पुत्री चेलना के साथ हुई, ठीक। एक शादी हो गई। उसके बाद क्या हुआ, पहले की जो शादियां होती थी वो आप जानते थे कि राजनीतिक संबंध बनाने के लिए होती थी। जैसे अगर आप दो लोगों में बहुत झगड़े लड़ाई हैं, अगर आप उनके यहाँ से क्या होता है कि शादी वगैरह का संबंध स्थापित होता है तो क्या होता है, जो पुरानी दुश्मनियाँ होती हैं वो ख़त्म हो जाती हैं। अब ऐसा तो है नहीं कि समधी के ऊपर अटैक कर देंगे कि अरे वो तो मेरे बेटी का ससुर है, चलो आज कूट देते हैं, तो ऐसा नहीं। तो वो उससे एक रिलेशन, जब एक रिलेशन बन जाता है तो एक मर्यादा आ जाती है, तो आदमी उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है, और उनसे क्या होता है, राजनीतिक संबंध बन जाते हैं और साथ ही साथ पारिवारिक संबंध भी बन जाते हैं, जिसकी वजह से उनकी जो राजनीतिक संबंध होते हैं वो मजबूत होते हैं। तो इसी वजह से पहले के ज़माने में क्या था कि वो लोग दो तीन चार पाँच शादियाँ करते थे। आपने देखा ही होगा जहाँ पर कोई लड़ाई वगैरह होता तो फिर वो अपनी बेटी की शादी, अपनी बहन की शादी उससे करा देते थे राजा से, और फिर उनसे क्या होता था, उनके राजनीतिक संबंध बहुत मजबूत हो जाते थे। तो वैसे ही पहली जो शासक, शादी हुई बिंबिसार की, वो लिच्छवी के शासक की पुत्री थी, उनका नाम था चेलना। ठीक है, नाम याद रखिएगा, चेलना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है कि बस इसमें इतना याद है कि लिच्छवी के शासक की पुत्री चेलना। ठीक है, वैसे नहीं भी याद करेंगे तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, बस आप याद रखिए कि haryak vansh का संस्थापक कौन है, तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी पहली हेडिंग। ठीक है, आप याद रखिएगा जब मैं जो जो चीज़ पे इंपॉर्टेंट बताता हूँ या फिर उस पर डबल स्टार या ट्रिपल स्टार कराता हूँ तो इसका मतलब वो चीज़ कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछी गई है। ठीक है, लास्ट टाइम में जब मैंने हड़प्पा वाले में बताया था तो वो question as it is same repeat हुआ था। अगर आपको याद होगा तो मैंने ऐसे डायरेक्शन बनवा के कराया था कि उत्तर दक्षिण पूर्व पश्चिम में कौन-कौन सबसे किनारे के स्थल हैं, तो आलमगीर था, वही अब की बार 2023 पीसीएस एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, चलिए, तो पहली शादी किससे हुई? चेटक की लिच्छवी शासक की पुत्री चेलना के साथ। दूसरी शादी कैसे हुई कि वहाँ भी क्या होता, जानते हैं कि लड़ाई झगड़े राजनीतिक संबंध बनाने होते थे, तो क्या कर, दूसरी शादी इसकी जो हुई वो कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन महाकौशला के साथ हुई। बस याद रखिएगा, चेलना, महाकौशला, इनके साथ विवाह हुआ। तीसरी शासी, तीसरी शादी मद्र देश की राजधानी छेमा के साथ हुई। छेमा के साथ हुई, किसके साथ हुई? छेमा के साथ हुई। तो बस इतना याद रखिए कि बिंबिसार की जो शादी हुई थी, तीन शादियां हुई थी, ठीक है, चेलना, महाकौशला और छेमा के साथ। ऐसे ऐसे नाम नहीं देंगे, उनकी बीवी का नाम बताओ, साली का नाम बताओ, ऐसे कभी पूछते नहीं हैं, लेकिन क्या पता दिमाग घूम गया तो, लेकिन बस इनका नाम याद रखिएगा, बिंबिसार की तीन शादियाँ हुई थी, चेलना, महाकौशला और छेमा। ठीक है, अब भाई युद्ध, अच्छी खासी शादी हो गई, चीज़ें सिमट गई, तो क्या होगा, लड़ाई होनी जाहिर सी बात है। अगर क्या होता है, आदमी खा पी के सुबह जब हो जाता है, क्या होता है, जब हर चीज़ें कंप्लीट हो जाती हैं तो आखिरी में कहीं ना कहीं किसी चीज़ पे टकराव होना भी स्वाभाविक है, या वो तो ऑब्वियस सी बात ही होनी है। तो देखेंगे कि जब ये सारी चीज़ें, शादी ब्याह हो गया, राजपाट अच्छे से चलने लगा, तो कहीं ना कहीं झगड़े आसपास से जो क्या बोलते हैं स्टेट्स होंगे उनसे होने लाजमी है। तो इन्होंने एक युद्ध किया था और उस युद्ध में ये क्या हुए थे, इन्होंने एक ब्रह्मदत्त को परास्त किया। क्या किया? युद्ध किया, बिंबिसार ने एक युद्ध किया जिसमें उसने किसको परास्त किया? ब्रह्मदत्त को परास्त किया और अंग राज्य का विलय किया था। तो ये याद करने वाली चीज़ इसमें है कि उसने युद्ध में अंग राज्य को अपने क्या किया था, अपने अपने शासन में विलय कर लिया था। तो ये इंपॉर्टेंट है कि आप भैया अंग राज को उसने जीत लिया था, किसने? बिंबिसार। तो याद रखिए सबसे पहली चीज़ संस्थापक कौन है? बिंबिसार है। बिंबिसार बिंदु से पहले आता है, इतना याद रखना, बिंदु बाद में आती है। ऐसे याद रखोगे चीज़ें तो याद रखिए कि बिंदु बाद में आती है, बिंबिसार पहले आता है। ठीक, तो ये हो गया हमारा haryak vansh में ये। ठीक है, तो पहला एक बार आप देख लीजिएगा, चीज़ें मैंने आपको एकदम सीक्वेंस वाइज करके सेट करके दे दी है। चलिए इसी के आगे जब बिंबिसार का सारा खेल खत्म होता है, बुढ़े होंगे, जाहिर सी बात है कोई राजा है, राज करेगा, काफ़ी दिनों तक राज करता है, उसके बाद बुढ़ा होता है, कुछ भी होता है, तो क्या होता है कि उसका जो बेटा आता है, सीधी सी बात है बेटा आएगा। बेटा उसका कौन था? बिंबिसार का बेटा जो था अजात शत्रु, ठीक है, नाम बहुत फेमस है, इस पे क्वेश्चंस आते रहते हैं, तो ये नाम याद रखिएगा कि अजात शत्रु, और सीक्वेंस भी याद रखिएगा क्योंकि एग्जाम में पीसेस वगैरह में एग्जाम में दे देंगे कि बिंबिसार, अजात शत्रु, उदयन, चंद्रगुप्त मौर्य, इनको क्या करिए सीक्वेंस में लगाइए। तो अगर आपको सीक्वेंस नहीं पता रहेगा तो आप क्या करेंगे, क्वेश्चन को गलत कर देंगे, ठीक है। तो ऐसे याद रखिए कि बिंबिसार का बेटा अजात शत्रु, अजात शत्रु क्या था, बिंबिसार का लड़का था। इसका एक और नाम था, उसको बोलते थे कुड़िक। क्या नाम था? कुड़िक। इसको क्या नाम बोलते थे? कुड़िक। अजात शत्रु का जो एक और नाम था कुड़िक। तो क्वेश्चन आएगा कि इसमें से किसको कुड़िक नाम से जाना जाता था या इनमें से किसको कुड़िक नाम से नहीं जाना जाता है, है ना। ऐसे दे देंगे या फिर जाना जाता है तो चार नाम ऐसे दे देंगे, उसमें एक नाम ये भी रहेगा अजात शत्रु। तो किसको कुड़िक नाम से जाना जाता है? अजात शत्रु को। अच्छा, जब कुड़िक ये राजा बन गया तो प्रसेनजित की पुत्री वजीरा से इसका विवाह हुआ। जो अजात शत्रु था, प्रसेनजित की पुत्री, ठीक है, इसके पापा की क्या हुई थी, मतलब इनके पापा की देखो, प्रसेनजित की बहन महाकौशला से हुआ था। फिर प्रसेनजित की जो पुत्री थी उसका विवाह अजात शत्रु के बेटे से हुआ, जिसका नाम अजात शत्रु, सॉरी बिंबिसार के बेटे से हुआ, जिसका नाम अजात शत्रु था। एक चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि प्रथम बौद्ध संगीति, प्रथम बौद्ध संगीति किसके शासनकाल में हुई थी? अजात शत्रु ने आयोजित किया था, ठीक है। प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन कौन करवाया था? अजात शत्रु ने करवाया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें, इस, इस लाइन में ये लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है कि प्रथम बौद्ध संगीति का आयोजन किसके उसमें हुआ था, आयोजन किसने कराया था? अजात शत्रु ने करवाया था, ठीक है। तो ये हो गया। फिर नेक्स्ट इसके आगे अजात शत्रु के बाद उसका बेटा आएगा। उसका बेटा कौन था? उसका नाम था उदयन। उदयन के बारे में देखते हैं, उदयन किसका लड़का था? अजात शत्रु का लड़का था। ये याद रखिएगा, सीक्वेंस सबसे इंपॉर्टेंट है इन सब सारे क्वेश्चंस में। अच्छा, एक चीज़ और इसमें देखिए, हर एक चीज़ इंपॉर्टेंट है उदयन के बारे में, दोनों पॉइंट्स, जैसे कि पाटलिपुत्र की स्थापना किसने की थी? पाटलिपुत्र जो आज का पटना है, इसकी स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना उदयन ने किया था, ठीक है। किसका लड़का था? अजात शत्रु का लड़का था और इसने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। दूसरा पॉइंट जो है कि मगध साम्राज्य की राजधानी को राजगृह से पाटलिपुत्र तक क्या किया था? स्थानांतरित किया था। मतलब उसने क्या किया, राजगिरी से बोला ये जगह ठीक ठाक नहीं लग रही है, चलो एक काम करो पटना चलते हैं पाटलिपुत्र, वहाँ पे क्या करते हैं राजधानी बनाते हैं, थोड़ा मौज काटते हैं, ठीक है। तो उसने ये किया था, किसने? उदयन ने। क्वेश्चन कैसे पूछेगा? क्वेश्चन पूछेगा इनमें से किस राजा ने राजगृह से अपनी राजधानी पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया। नाम दे देगा बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, चंद्रगुप्त मौर्य। तो आपको उसमें से नाम ऐसे चूज़ करना पड़ेगा। ये पीसीएस वगैरह का पैटर्न है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछते हैं या फिर वनडे एग्जाम में भी ऐसे पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो ये देखिए अभी तक ये haryak vansh के बारे में था, जो कि मैं आपको एक बार रिकैप करके बता देता हूँ। पहला कि मगध साम्राज्य में हमने जैसे एंटर लिया तो हमें सबसे पहला वंश कौन सा मिला, क्या मिला? सबसे पहला वंश मिला haryak vansh. haryak vansh के बारे में हमने जैसे देखा तो सबसे पहले भाई किसी जगह जाएंगे तो उसके पहले क्या करेंगे, उसके ओनर के बारे में जानेंगे कि भाई ये बड़ा बिल्डिंग है इसका मालिक कौन है, ये बड़ा रेस्टोरेंट है इसका मालिक कौन है। तो वैसे ये बड़ा खानदान है इसका कौन मालिक कौन था, कौन किसने इसकी शुरुआत की। तो उसकी शुरुआत जो की थी बिंबसार ने की थी। फिर से याद रखिएगा बिंबिसार और बिंदुसार दो लोग हैं। एक ट्रिक है ऐसे याद रखिए कि बिंदु बाद में आती है, ठीक है ना, तो बिंदु बाद में आती है तो बिंदुसार बाद में आते हैं। तो बिंबिसार क्या होता है, बिंबिसार पहले आता है। ये इसका वास्तविक संस्थापक था। इसके बारे में थोड़ा परिचय देते हैं कि जैन साहित्य में इसको श्रेणिक नाम से जाने थे, ठीक है, श्रेणिक नाम से जानते थे। और महावंश में इसने इसको इसके बारे में बताया गया कि पंद्रह साल जब के था ही, मतलब छोटा ही था, ठीक है ना, जब भी ये पंद्रह साल का था, छोटा सा कच्चा बनियान में टहलता था, तभी से इसको क्या हुआ था, राजा बना दिया गया था, नरेश बना दिया गया था, ठीक है। इसकी शादियों के बारे में बात करते हैं। शादियों के बारे में बहुत लकी था, तीन तीन शादियां हुई थी, मौज काट रहा था। पहली शादी इसकी हुई थी लिच्छवी, चेटक के लिच्छवी शासक की पुत्री चेलना के साथ, ठीक है, तो चेलना नाम याद रखिएगा, वैसे कभी ऐसा पूछेंगे नहीं। दूसरा विवाह कौशल नरेश प्रसेनजित की बहन महाकौशला के साथ हुआ था, ये महाकौशला भी थोड़ा सा याद रखिएगा। और मद्र देश की राजकुमारी क्षेमा के साथ हुआ था, ठीक है, तो ऐसे रखिएगा चेलना महाकौशला क्षेमा, ठीक है, ठीक। या फिर ऐसे आप ट्रिक से याद करिए कि चेलना है तो ऐसे बोले चलना महाकौशला क्षेमा के पास, चलना महाकौशला क्षेमा के पास, ऐसे आपको तीन नाम याद हो जाएंगे ईजिली। अच्छा, इतना सब कुछ हुआ कि शादी वगैरह हो गया तो डिस्प्यूट मतलब झगड़े लड़ाई तो होंगे ही, ठीक है, कहीं भी अगर आप देखेंगे तो हैप्पी एंडिंग होती नहीं है, वो झगड़े कहीं ना कहीं हो ही जाएंगे, चाहे आप अपने आसपास देख लीजिए या आस पड़ोस में देख लीजिए या किसी हिस्ट्री या कहानी या पिक्चर में आप देखते ही होंगे, बिना झगड़े की मूवी या कोई स्टोरी कंप्लीट नहीं होती है। तो युद्ध में क्या हुआ था कि बिंबिसार ने एक युद्ध लड़ा जिसमें क्या हुआ था, उसने ब्रह्मदत्त को क्या किया, खूब कुटाई की और उसको कूट के क्या किया, उसका जो स्टेट था जिसको बोलते थे अंग, उसको अपने राज्य में मिला लिया था। विलय मतलब मिला लेना, ठीक है, जैसे किसी का सामान अपने पास रख लेना मतलब विलय, तो वैसे ही किसी का क्या हुआ था, स्टेट अपने राज्य में मिला लेना क्या कहलाता है, विलय कहलाता है। उसके बाद बिंबिसार का एक लड़का था अजातशत्रु, ठीक है, अजातशत्रु ठीक ठाक बहुत अच्छा आदमी था, ये भी बहुत अच्छा शासक था। ये क्या था, बिंबिसार का पुत्र था, इसका एक और नाम था, इसको कुड़िक बोलते थे, ठीक है, एक और नाम से जाने थे। जैसे आप किसी का नाम मान लीजिए राम मनोहर है, ठीक है, और घर का नाम चिंटू, तो वो एक वैसे उसको एक और नाम से जानते थे, उसका नाम था कुड़िक, ठीक। प्रसेनजित की पुत्री वजीरा से इसका विवाह हुआ, ठीक है। इनका क्या था, प्रसेनजित के यहाँ से काफ़ी तगड़ा मतलब ऐसे वो संबंध था, क्योंकि पहले इनके पापा ने क्या था उनकी बहन से शादी की, मतलब बिंबिसार ने, और फिर अजातशत्रु ने क्या किया, प्रसेनजित की पुत्री से शादी किया। फिर क्या हुआ था, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन क्या है अजातशत्रु के बारे में कि बौद्ध संगीति, पहली जो बौद्ध संगीति हुई थी उसकी आयोज, उसके आयोजन में कौन करवाया था, अजातशत्रु ने करवाया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछा जाता है। बौद्ध संगीतियों के बारे में तीन चीज़ हमेशा याद रखिए कि पहली कि किसने करवाया था, ठीक है, किसके आयोजन, किसने आयोजन करवाया था, दूसरा कहाँ हुई थी, और कभी-कभी अध्यक्ष पूछ लेते हैं, जो तीसरा उतना कम इंपॉर्टेंट है। मतलब दो आप चीज़ें याद रखेंगे तो आपके सारे क्वेश्चंस बनेंगे। अगला, अजातशत्रु के बाद उसका बेटा आया उदयन, ठीक है। उदयन के बारे में देखिए, उदय अजातशत्रु का बेटा था, सीक्वेंस याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में दो चीज़ें बहुत फेमस है कि इसने पाटलिपुत्र की स्थापना करी, जो आज का पटना है, ठीक है ना, आइए ना कभी हमारा बिहार में, बिहार वाला पटना, तो वो क्या है कि उसने पाटलिपुत्र की स्थापना की थी। दूसरी चीज़ जो इसकी इंपॉर्टेंट है कि इसने क्या किया था, मगध साम्राज्य की राजधानी को राजगृह से उठा के बोला चलो पाटलिपुत्र चलते हैं, यहाँ मज़ा नहीं आ रहा है। तो उसको मज़ा नहीं आ रहा था, इसलिए उसने क्या किया कि राजगृह से पाटलिपुत्र को क्या किया, स्थानांतरित किया अपनी राजधानी को। तो ये चीज़ें आई होप आपको समझ में आई हों। आज का जो टॉपिक था वो सिर्फ मैंने मगध साम्राज्य में जो haryak vansh था, मैं आपको सिर्फ haryak vansh समझाना चाहता था, तो इसलिए मैंने बस तीन haryak vansh में जो तीन पिलर्स थे, बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, अगर आप ऐसे एक एक वंश को टारगेट करके पढ़ते हैं तो आपको चीज़ें बहुत अच्छे से और बहुत अच्छी अच्छी तरीके से समझ में आने लगेंगी और आपके दिमाग में बैठ जाएंगी, ठीक है। अगर आपको अचानक से हौच पौच करके दस दस वंश पढ़ाएंगे तो आपको क्या होगा, कोई चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। तो आप सबसे पहले याद करिए कि मगध साम्राज्य में पहला वंश haryak vansh, haryak vansh में बिंबिसार, अजातशत्रु, उदयन, उनके बारे में थोड़ा थोड़ा जो मैंने आपको बताया है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। आप बस इसको देख लीजिएगा, दो तीन बार टू एक्स करके वीडियो देख लीजिएगा। अगर आप नोट्स बना रहे हैं तो ऐसे ही शॉर्ट नोट्स बनाइएगा जैसे मैंने आपको बताए हैं, और जहाँ जहाँ मैंने इंपॉर्टेंट लगाया है उसको ज़रूर टिक करिएगा, अंडरलाइन किया है उसको ज़रूर टिक करिएगा, क्योंकि एग्जाम में यहीं से ही क्वेश्चन पूछेगा, इसके अलावा और कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है। क्योंकि एग्जाम में क्या होता है, जीएस के क्वेश्चन बने बनाए हैं, अब कोई किसी के बाप नहीं चेंज कर सकता, ना कोई किसी की बीवी, ना कोई किसी का स्टेट चेंज कर सकता है, ना कोई किसी की राजधानी। तो इसमें क्या है, इसमें बस आपको जीएस, जीएस क्या है, बस बेसिकली आपको 10 बार, 25 बार, 30 बार आपको रिवीजन करना है अगर आप जीएस तैयार करना चाहते हैं। मैथ्स में क्या होता है, प्रैक्टिस कर सकते हैं, ठीक है, मैथ्स में आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आएगा, रीजनिंग में जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आएगा। लेकिन जीएस जो कि आप जानते हैं कि सबके लिए एक टफ टॉपिक है, आप देखते हैं कि सबके मैथ्स में सही हो जाते हैं, जीएस में नहीं सही होते हैं। ज़्यादातर लड़के जो मैथ्स जिनका अच्छा होता है उनका जीएस ख़राब होता है, ठीक है। तो जीएस को सही करने का बस एक ही तरीका है कि आप मैक्सिमम टाइम आप क्या करिए, इसको रिवीजन करिए, एक जगह लिखिए, मैक्सिमम टाइम आप इसको पढ़िए, कम से कम पाँच से दस बार पढ़ेंगे। एक बार जब चीज़ें आपको सेट हो जाएंगी दिमाग में तो वो फिर भूलता नहीं, फिर आपके लिए वो आसान होगा, ठीक।
तो आई होप आपको ये वीडियो थोड़ा समझ में आया हो कि मगध साम्राज्य में पहला वंश haryak vansh है। ऐसे ही हम आगे आने वाली वीडियोस में जो इसके बाद का वंश होगा सीक्वेंस वाइज, उसके बाद एक एक वंश, दो दो वंश ऐसे करके, अगर छोटे वंश होंगे तो उनको दो दो वंश या फिर बड़े होंगे तो एक एक वंश करके आपको धीरे धीरे क्या करेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, जिससे कि आपको चीज़ें समझ में आए और आपके थोड़ा दिल दिमाग में बैठ जाएँ। ठीक है, आ, मैंने आपको बता ही दिया था वीडियोस लेट इस वजह से होते क्योंकि लास्ट अभी कुछ दिन पहले गया था, चौदह तारीख को पीसस का एग्ज़ाम था, तो उसमें सब लगे हुए थे और तैयारी वैयारी वही सब कर रहे थे, तो इस वजह से लेट हो गई थी। अब वीडियोस आपको हर मंडे मंडे आपको वीडियोस मंडे मतलब हर वीक में आपको दो दिन चार दिन जो भी वीडियोस हैं आपको मिलती रहेंगी। ठीक है, अगर आपको वीडियोस थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगता है, लगता है कि नहीं काम की चीज़ है, तो आप प्लीज़ बेल आइकॉन को ज़रूर दबाइए और अपने और हमारे बीच जो है ये क्या बोलते हैं इसको, थोड़ा सा कनेक्टिविटी बढ़ाइए। अगर आप उसको बेल आइकॉन दबाते हैं तो हमारी तरफ से जो भी वीडियोस दिए जाएंगे आप तक आसानी से और ईजिली पहुंच जाएंगे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए वंश के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच। जय हिंद।